हेलो फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ कुसुम। जब भी पतले होने की बात आती है, हम बहुत कुछ ट्राई करते हैं। अक्सर तो ये होता है कि बहुत जल्दी पतले होने के चक्कर में हमें जो भी जानकारी कहीं से भी मिलती है, हम ट्राई करना शुरू कर देते हैं और जैसे ही हमें डिज़ायर्ड रिज़ल्ट मिल जाता है, हम फिर से पहले जैसा ही खाना पीना शुरू कर देते हैं। अब इसमें इम्पोर्टेंट क्या है, अहम क्या है? अहम ये है कि हम हेल्दी खाएं पिएं और लाइफस्टाइल जब तक आप चेंज नहीं करेंगे तब तक आप लंबे समय तक पतले नहीं रह सकते। तो चलिए आज हम बात करते हैं Apple Cider Vinegar की, जो बहुत ही चर्चा में रहता है। अब इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगी कि Apple Cider Vinegar बनता कैसे है और इसके फ़ायदे क्या-क्या हैं। अब बेस्ट होगा अगर आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें इसे शुरू करने से पहले। अब मैं लेती हूँ ये कपीवा का Himalayan Apple Cider Vinegar, जो कि मदर के साथ आता है। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, ओके। ये कोई एंडोर्स वीडियो नहीं मैं बना रही हूँ, आप किसी भी कंपनी का ऑप्ट कर सकते हैं। बस आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको मदर के साथ, यानी जो कि Unfiltered हो, आपको उसको लेना है। अब मदर का मतलब क्या है कि इसमें गट फ्रेंडली बैक्टीरिया होंगे और ये प्रोबायोटिक का काम करेगा। अब जब भी हम Apple Cider Vinegar के Benefits के बारे में बात करते हैं तो ये cholesterol, sugar, blood pressure control करने में हेल्प करता है। साथ ही साथ ये वेट रिडक्शन में भी सपोर्ट करता है। वेट रिडक्शन में सपोर्ट करता है, इसका मतलब ये है कि यदि आप जितनी एक्सरसाइजेस आपको करनी चाहिए उतना कर रहे हैं, नॉर्मल वॉक कर रहे हैं, जो भी आप कर सकते हैं, उसके साथ साथ यदि आप खान पान में ध्यान दे रहे हैं, हेल्दी खा रहे हैं और फिर यदि आप Apple Cider Vinegar ले रहे हैं सुबह खाली पेट, तो आपको ये हेल्प करता है वेट रिड्यूस करने में। इसके अलावा ये आपकी स्किन को भी क्लियर करता है, हेयर को भी सॉफ्ट और शाइनी करता है। ये जो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स होता है कुछ लोगों में, उसको भी दूर करने में मदद करता है। But just remember, results may vary from person to person. अब हम बात करेंगे, अगर मैं ये Kapiva Himalayan Apple Cider Vinegar की ही बात करूं कि मैं ये क्यों लेती हूँ, तो जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे ये साफ लिखा हुआ है कि ये हंड्रेड परसेंट ये नेचुरल है। देखिए इधर लिखा हुआ है हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, इसमें कोई भी शुगर इसमें ऐड नहीं की गई है, इसमें कोई भी शुगर ऐड नहीं की गई गई है। फिर ये वेज है, ओके, और ये probiotic with enzymes and probiotic के साथ ये आता है।
इसके अलावा देखिए यहाँ इन्होंने सारे इसके Benefits बता रखे हैं। वो Benefits जो मैं आपको अभी बता ही चुकी हूँ, लगभग लगभग सेम ही Benefits सारे यहाँ पे मेंशन्ड है। बनाने का तरीका लिखा है जो कि मैं आपको बता दूँगी। फिर यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स पूरे मेंशन्ड हैं, इनके बाकी के प्रोडक्ट्स भी यहाँ पे मेंशन्ड हैं। अब हम बाकी इसको और देख लेते हैं। स्टोर करने का तरीका यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप इसको ड्राई और कूल प्लेस में ही स्टोर करें, मतलब सनलाइट के कांटेक्ट में ये नहीं आना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है कि ये कीटो फ्रेंडली है, ये ग्लूटन फ्री है, ये वेगन है और ये इसे जी एम पी सर्टिफाइड है। ग्लूटन फ्री और ये वेगन है और कीटो फ्रेंडली है, तीनों ही इसमें ये बड़े Benefits हैं, इसलिए मैं इसी को प्रेफर करती हूँ लेना। अब इसकी कीमत की अगर हम बात करें तो आप देखिए इसकी कीमत लिखी हुई है यहाँ पे टू नाइन नाइन, लेकिन मैंने ये अमेज़ोन से टू एट्टी फोर रुपीज़ का भी मैंने लिया हुआ है। मैं link शेयर कर दूंगी, आप देख सकते हैं उस समय इसका क्या प्राइस शो हो रहा है। तो अब हम इसको बनाने की विधि देख लेते हैं। मैं फिर से एक बार बोल देती हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आपको कपीवा का ही लेना है, आप किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं। बस आप ये ध्यान रखिएगा कि वो मदर के साथ हो, ओके, वो फिल्टर्ड ना हो, नहीं तो उसमें फ़ायदा बहुत ही कम रहता है, ना के बराबर ऑलमोस्ट उसमें फ़ायदा रहता है। अगर हम बॉटल के पीछे देखें तो आप देखेंगे कि यहाँ पे इन्होंने बनाने का तरीका बता रखा है, how to use Kapiva Himalayan apple cider vinegar. सबसे पहले आपको बॉटल को शेक करना है, तो बॉटल कुछ इस तरीके की है। ये देखिए नीचे इसमें मेन जम जाता है सारा, मदर के साथ है तो आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी कुछ Unfiltered है, ऑलमोस्ट ये Unfiltered ही होता है, इसलिए इसको आपको शेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले आप इसको शेक करिए अच्छे से, फिर आप देखिए इस बॉटल के साथ इन्होंने ये एक इस तरीके से कप सा दे रखा है छोटा सा, उसमें मेजरमेंट लिखे हुए हैं, तो आप पाँच से दस एम एल नाप के ले सकते हैं इसमें। और आपको ये खाली पेट लेना है सुबह, और इसको लेने के बाद आप कुल्ला ज़रूर कर लीजिए क्योंकि ये दांतों के लिए अच्छा नहीं है। आप इसको जैसे ही पिए तो आप कुल्ला ज़रूर कर लें। कुछ लोग स्ट्रॉ के साथ भी लेते हैं ताकि दांतों से इनका डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो सके Apple Cider Vinegar का, तो वो तरीका भी ठीक है, आप वो भी कर सकते हैं। अब आप सबसे पहले बॉटल को आप शेक करेंगे अच्छी तरीके से। आप थोड़ा सा वार्म वाटर ही लें, ओके, थोड़ा आप वार्म वाटर लीजिए। अब शुरू में जब आप स्टार्ट करते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप थोड़ा कम ही लीजिए, एकदम से बहुत ज़्यादा मत लीजिए शुरू में। ओके, आप देखिए आपकी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है। कई बार बर्निंग भी हो जाती है, कुछ लोगों को बर्निंग फीलिंग होती है, तो आप इस वजह से थोड़ा आप ये ध्यान दीजिए कि आप शुरू में थोड़ा कम लीजिए। अगर आप स्पून के मेजरमेंट के साथ चलते हैं, सबसे पहले हमने बॉटल शेक करी, अगर आप स्पून के मेजरमेंट के साथ चलते हैं तो आप ये कर सकते हैं। यूजुअली जो लोग हैं जो लेते रहते हैं वो दो चम्मच इसको ले लेते हैं आप, लेकिन मैं ये आपको रिकमेंड करूँगी कि आप एक ही चम्मच इसको लीजिए। एक चम्मच लेके इसको आप अच्छी तरीके से पानी में मिला लीजिए। ओके, और ज़रूरी नहीं आप एक साथ ही पूरा इसको सिप कर जाएं, आप इसको एक साथ ही मत पीजिए, छोटे छोटे सिप्स लेके पीजिए। और कोशिश करिए कि शुरू में तो आपको टेस्ट ही इसका डेवलप करने में आपको टाइम लग जाएगा, इसका टेस्ट डेवलप करने में। अगर आप इसको और इफेक्टिव बनाना चाहते हैं कि Weight Loss में ये आपको और अच्छे से हेल्प करे, तो आप इसमें चाहे तो एक चम्मच नींबू भी मिला सकते हैं, थोड़ा सा नींबू भी मिला सकते हैं आप इसमें। तो Apple Cider Vinegar आप शुरू में एक चम्मच डालिए, जब आपको आदत पड़ जाए तब आप उसको दो चम्मच कर दीजिए और फिर उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा नींबू भी मिला सकते हैं। तो ये बहुत ही एक अच्छा एक आपके लिए ड्रिंक रेडी हो जाएगा और इसको एम्प्टी स्टमक आपको लेना है। और याद क्या रखना है आपको कि आपको कुल्ला ज़रूर कर लेना है इसको लेने के बाद। और फिर आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल की कोशिश करिए। ऐसा नहीं कि हम कुछ एक टारगेट रखा है कि ठीक है इतने महीने में हमें, या कुछ लोग टारगेट रखते हैं कि 10 दिन में इतना वज़न कम करना है, 12 दिन में इतना वज़न कम करना है। मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि इस टाइप की शॉर्ट टर्म चीज़ों, गोल्स को ना फॉलो करें आप, और लॉन्ग टर्म गोल्स को फॉलो करने की कोशिश करें और लाइफस्टाइल ही ऐसी बनाएं ताकि आपको एक बार ही वज़न कम हो तो फिर दोबारा कभी ये ना हो कि वज़न बढ़ रहा है, फिर से फिर से कम करने की नीड है। तो आप इस चीज़ को ट्राई करिए और अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। कुछ भी आप पूछना चाहते हैं मैं कोशिश करूंगी आपको जवाब देने की। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें सपोर्ट करने के लिए। और thank you so much for watching this video till the end. Thank you.